जो राहुल गांधी जी ने कल वक्तव दिया और जिस तरह से उन्होंने मनीपूर के मामलों के संबंद में देश की जनता को अवगत कराया, देश की जनता को रुवरू कराया, उससे भारतियंता पाटी के खेमे में बुखलाहाट और बेचैनी हो गई लेकिन एक बात मैं असपश्ट कर देना चाहता हूँ कि मुंबई बैठक के बाद आप देखेंगे कि भारतियंता पाटी के खेमे में करनाटक की तरह भगदण की स्थिति मचेगी, जो बिचैनी है, जो बुखलाहाट है, वो अब परधान मंतरी अस्तर तक पहुंच चुका है मुदी बना मुद्दो की बात कर रहे हैं, मुद्दो के साथ जब हम खड़े हैं, इंडिया के लोग मुद्दो के साथ जब खड़े हैं, इंडिया के लोग की आकांच्छा के साथ खड़े हैं, तो इसका कोई मतलब नहीं होता है कि कौन क्या कहता है नमस्कार में मनिस और आप देख रहे हैं एक निउस 24 हमारे साथ मौजूद है आरजडी के परवक्ता एजाज अहमद्दी एजाज जी पंजाब कॉंग्रेस के अध्यक्ष का कहना है कि हम पंजाब में 13 सांसत को अकेले उतारेंगे क्या कहेंगे क्या इंडिया में सब ठीक चल नंदिऌेख हैं इंडिया के लोग मुद्धो के साथ यह वहां है तो इसका कोई मतलब नहीं होता है कि कौन क्या कहता है लेकिन सब्से बड़ी बात यह हैं, कि जो चुनाओं मोड होता है और चुनाओं में जो बाते होती हैं वह कंद्रिय नतरित के द़ारा फैसला किया जाता और कॉंग्रेस का केंद्रिये ने तरित इस संबंद में सारी बातों को देख करके फैसला करेगा लेकिन एक बात मैं असपश्ट कर देना चाहता हूं कि मुंबई बैठक के बाद आप देखेंगे कि भारतिय जन्ता पार्टी के खेमे में करनाटक की तरह चैनी देखा रहे हैं इससे ही समझ में आता है कि इंडिया का जो लक्ष था इंडिया की जो सोच थी उस सोच में हम काम्याब राम किरपाल आदब का जदियू के सांसुदों पर कटाक्ष है उनका कहना कि यह लोग गुलाम हैं यह लोग को आदत है डाट खाने का जो अपने विचारों को छोड़ देता है जो अपने सिध्धानतों को छोड़ देता है उससे बड़ा गुलाम कोई हो ही नहीं सकता है विचारों पर जो टिका रहता है सिध्धानतों पर जो टिका रहता है वही आजाद होता है और आजादी का सबसे बड़ा सबूत यह है कि जो लोग अभी आज इंडिया के साथ है वो अपने सिध्धानतों के साथ है अपने विचारों के साथ है और जो बाबा साहिब भीम राव अम्बेदकर का विचार है कि देश में सम्विधान और सम्विधानिक व्यस्था को जिस तरह से तोड मरोर करके प्रस्तुत करने की कोशिस की जा है उसके खिलाफ मजबूती से खड़ा रहना और संकल्प लेना यही आधार है अब जो लोग अपने आपको सिध्धान वादी कहा करते थे वह अपने आपको सिध्धान बेच करके विचार को गिर्वी रख करके अगर किसी और के साथ चले गया है सावर कर वादियों के साथ सदन में राहूल गांधी के फ्लाइंग कीस पर इंडिये के 22 महिला सांसदों ने स्पिकर से सिकायद किया यह लोगसभा के अंदर का मामला है और इस संबन में लोगसभा अध्यागी फैसला करेंगे लेकिन एक बात मैं कह देना चाहता हूं जो राहूल गांधी जी ने कल व खेमे में बॉखलाहाट और बेचैनी हो गई और उन्होंने एक नए तरीके का परपंच रच करके इसको राजनीतिक रूप से जो प्रस्तुत करने का प्रियास किया है उसमें उनको मूं की खाने पड़ेगी चुक्के वह जो बात कह रहे थे वह बात पूरे देश के लोगो रहे थे उसमें उनका मूं लोग सभाद धेक क्यों था ना कि किसी भाजपा महिला सांसत क्यों तो यह थे हमारे साथ आरजडी के परवक्ता है इजाज अहमाद जी जिन्होंने सिदे तौर पर यह कहा कि राहुल गांधी जो मनिपूर्ग की घटना को लेकर के सदन में बोले हुए अगर प्लाइंग की इसकी बात की जाए तो वह स्पीकर के तरफ फेस अपना किये हुए थे ना कि किसी भाजपा के महिला सांसत की तरफ इस तरह के तमाम अपडेट के लिए देखते रहे हैं एक न्यूस 24 कैमरामेन पिंटू के साथ मैं मनीज पटना हूँ